प्रिय बच्चों, चलिए हम लोग आज कक्षा छठवीं विषय गणित हिंदी माध्यम का जो प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट है, जो आप लोगों को स्कूल से प्राप्त हो रही है, उसी का सॉल्यूशन लेके आए हैं। और आज हम लोग जो गणित है उसका खंड आ देखेंगे सबसे पहले इस वीडियो में, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में खंड बा का सॉल्यूशन देखेंगे। इसके लिए प्रिय बच्चों, अगर आप चैनल में नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक भी अवश्य कीजिएगा। इस वीडियो में आपको मैं बिल्कुल सही सही सॉल्यूशन प्राप्त कराऊंगा, इसके लिए आप अंत तक बने रहें। चलिए हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन करना। और यहाँ पर देखिए हमारा खंड आ का पहला प्रश्न आपके सामने है प्रिय बच्चों, एक घनाभाकार डिब्बे में सतह कितनी होती है? आपको पता है घनाभाकार बोला है मतलब कि इस प्रकार के घन के आकार के जो डिब्बे के पूछा है तो आपको ये एक सतह, इसके पीछे वाली दो, ये तीसरी, इसके पीछे वाली चौथी, ये पांचवी, इसके नीचे वाली, ये पीछे वाली कह सकते हैं हम छठवीं। अर्थात कितनी सतह यहाँ पर? छह सतह हैं। तो एक घनाभाकार डिब्बे में सतहों की संख्या कितनी हो गई प्रिय बच्चों? छह हो गई। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है बच्चों? एक विद्यालय के 405 बच्चे कैंप में गए, हर तंबू में पांच बच्चों को ठहराया गया, तो कुल तंबू में मतलब कि कुल तंबुओं की जरूरत कितनी होगी? देखो एक तंबू में पांच बच्चे ठहर रहे हैं, एक तंबू में कितने बच्चे ठहर रहे हैं? पांच बच्चे। आपके पास टोटल कितने बच्चे हैं? 405 बच्चे। अगर हम 405 बच्चे को पांच से भाग दे दें तो ये देखिए पांच एकम पांच, यहाँ पर अब 40 में भाग देंगे क्योंकि चार में जाता है तो पांच अट्टे कितना हो गया? 40, बचा कितना? पांच, तो पांच एकम पांच, तो कितने तंबू लगेंगे? इक्यासी तंबू लगेंगे अगर हम प्रत्येक तंबू में एक बच्चे को ठहराते हैं तो। इस प्रकार से हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? दूसरे का सी हो जाएगा, इक्यासी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा तीसरा प्रश्न है प्रिय बच्चों, देखिए यहाँ पर छायांकित भाग का दशमलव में मान क्या होगा। यहाँ पर आपको देखिए ये हल्का सा थोड़ा ही छायांकित भाग दिख रहा है। इस प्रकार से पहले डब्बों की कुल संख्या देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच। कितने बच्चे हैं टोटल, मतलब कितने डब्बे हैं बच्चों टोटल? पांच डब्बे। इनमें से आपको छायांकित ओनली ये कौन सा दिख रहा है? ये एक दिख रहा है, तो हम इसको कहाँ लिखेंगे? ऊपर। अब इसका भाग दें तो भाग देने पे देखिए एक पांच का भाग एक में जाता है क्या? नहीं जाता। इसके लिए हम क्या करेंगे? दशमलव लगाएंगे और यहां पर क्या उतार देंगे? जीरो। अब पांच से भाग दो, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, अर्थात कितना आया? जीरो दशमलव दो। अब हम इसके बाद शून्य उतार सकते हैं, इसके लिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, जीरो दशमलव दो जीरो। अगला देखते हैं प्रश्न, तीन बटे पांच का तुल्य भिन्न है। तीन बटे पांच मतलब कि इसके बराबर हम किस भिन्न को और रख सकते हैं? तो देखिए यहां पर आपका छह के बटे दस आ जाएगा, क्योंकि छह को और दस को हम दो से काटें तो दो तिया छह और दो पंचे कितना होता है? दस होता है। अर्थात तुल्य भिन्न हमारा कितना हो जाएगा? छह के बटे दस हो जाएगा। ठीक है प्रिय बच्चों, लिख लीजिएगा आप चौथे का उत्तर यहाँ पर। अब आगे देखिए आपका पांचवा प्रश्न है, निम्न क्रम में अगली संख्या क्या होगी? देखिए यहाँ पर सौ है, सौ में दो सौ जोड़े तो कितना हो गया तीन सौ, तीन सौ में फिर दो सौ जोड़े तो कितना हो गया बच्चों पाँच सौ। अब पाँच सौ में फिर से आप अगर पाँच सौ में अगर आप कितना जोड़ दें, यहाँ 500 लिखिए, उसमें 200 जोड़ दीजिए, तो 500 में 200 जोड़े तो कितना आ जाएगा 700, अर्थात यहाँ पर उत्तर हमारा क्या हो जाएगा 700 सही हो जाएगा। अगला प्रश्न ले लें बच्चों। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए प्रिय बच्चों चैनल में नए हो तो पहले सब्सक्राइब कीजिए, इसी प्रकार का मैं वीडियो आपको कक्षा छठवीं के पूरे आपको प्रोवाइड कराऊंगा बहुत अच्छे तरीके से, जिससे आपको पूरे में से पूरे ही अंक प्राप्त हो। प्लीज़ आप सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा चैनल को। देखिए अगला प्रश्न छठवां, यदि एक ड्रम नौ बाल्टी पानी से भर जाता है तो 108 बाल्टी पानी कितने ड्रम के बराबर होगा? देखिए एक ड्रम में कितना 9 बाल्टी पानी आता है, तो 108 बाल्टी पानी है, हम 108 बाल्टी पानी को अगर 9 से भाग दे दें तो 9 एकम 9, ये तो गया 9 एकम 9, 9 एकम 9, यहाँ पर बचा कितना एक, 9 दूनी 18, अर्थात 12 ड्रम में हम 108 बाल्टी पानी क्या कर सकते हैं, बराबर बराबर भर सकते हैं। अगला प्रश्न ले लेते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है हमारा सातवां प्रश्न है, घड़ी में तीन बजे की स्थिति में सुइयां या उसकी दोनों सुइयां घंटे एवं मिनट के बीच बनने वाला कोण क्या होगा? आपको पता है कि यहाँ पर बारह रहता है, यहाँ पर कितना रहता है छः, यहाँ पर कितना बारह, यहाँ पर कितना तीन, यहाँ पर कितना नौ। इस प्रकार से ये समय जो बना है तो देखिए बिल्कुल ये सीधा कोण बनाता है इस प्रकार से, तो ये कितने अंश का होता है नाइन्टी अंश का होता है, जिसे हम क्या कहते हैं समकोण कहते हैं। तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा हमारा समकोण हो जाएगा बच्चों। ठीक है, आगे देखिए अगला प्रश्न है, आठवां प्रश्न है बच्चों, निम्न में से कौन सी संख्या पाँच हजार पचपन है? हम यहाँ पर कौन सी संख्या जिसको पाँच हजार पचपन पढ़ेंगे, तो देखिए इकाई, दाही, सैकड़ा, हजार, इस प्रकार से पाँच हजार पचपन। तो हमारा पहला ही उत्तर क्या हो जाएगा प्रिय बच्चों, सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं बच्चों। अगला प्रश्न क्या है देखिए, नौवां प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए, क्या हल लिखिए। रहीम के पास आठ नौ छः सात चार संख्या कार्ड हैं, इन सभी कार्डों का उपयोग करते हुए वह चार अंकों की कौन सी सबसे बड़ी संख्या एवं सबसे छोटी संख्या बना सकता है। तो सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, पहले जो बड़ा अंक है उसे लिखो, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, इस प्रकार से हम बड़ी संख्या बनाएंगे। तो नौ हज़ार आठ सौ छिहत्तर हमारी सबसे बड़ी संख्या हो गई। अब आपको सबसे छोटी संख्या बनाना क्या करो, सबसे पहले छोटी, फिर उससे थोड़ी बड़ी, फिर उससे बड़ी और फिर सबसे लास्ट में बड़ी। तो छः छोटी है सबसे, फिर उससे सात बड़ी है, फिर आठ बड़ी है, फिर नौ बड़ी है। तो इस प्रकार से सबसे छोटी संख्या भी आप बना सकते हैं। ठीक है प्रिय बच्चों, आगे चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, एक फुटबॉल स्टेडियम में तिरासी सौ लोगों के बैठने की क्षमता है, परंतु हर चौथी सीट पर लोगों को बैठाने के निर्देश प्राप्त है। आप एक स्टेडियम में त्रास मतलब कि जो चेयर लगी गई हैं, उन चेयरों में से आप चौथी ही चेयर पे आपको व्यक्ति को बैठाना है। टोटल वहाँ पर तिरासी सौ लोग बैठ सकते हैं। अब आप तीन चेयर छोड़ रहे हैं तो वहाँ से कुछ जनता भी तो कम हो जाएगी। तो तिरासी सौ कुल व्यक्ति कितने हो गए अपने पास? तिरासी सौ। बैठने की क्षमता क्या हो जाएगी? तिरासी सौ जो सीट है उनमें से चार, चौथे सीट पे एक व्यक्ति को बैठाना है, तो चार से भाग दे दीजिए, जो आपका उत्तर आएगा वही क्या है, भाग देने पे वही सही है। देखिए चार एकम चार, चार दुनिया आठ, तीन में भागने जाता है इसके लिए शून्य उतारे तो कितना हो गया यहाँ पर तीन, चार सत्ते अट्ठाईस, बचा कितना यहाँ पर दो बच गया, तो कितना हो जाएगा बीस, तो चार पंचे बीस, अर्थात हम दो हजार पचहत्तर लोगों को बैठा सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या है बच्चों, ग्यारहवां प्रश्न है, यदि किसी बगीचे में कुल 200 पेड़ हैं, इनमें से दो तीन के बटे पांच आम के पेड़ हैं, तो बगीचे में दूसरे पेड़ कितने हैं? कुल पेड़ कितने? 200 लिखिए। आम के पेड़ों की संख्या निकाल लीजिए, 200 में से तीन के मतलब कि 200 का तीन के बटे पांच भाग निकाले तो पांच एकम पांच, और इसको काटे तो पांच, इसको काटे तो देखिए काटे 200 को पांच से तो पांच, पांचों के बीस, पांच शून्य शून्य, तो चालीस आ गया। चालीस गुणा तीन करे तो एक सौ बीस क्या है, आम के पेड़ हैं। तो दूसरे पेड़ों की संख्या कैसे निकालेंगे हम, सॉरी यहाँ पर 200 है, ये थोड़ा मिसप्रिंट है, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर देखिएगा। अब कितने टोटल पेड़ हमारे पास कितने हैं, 200 हैं, ये 200 हैं, 200 में से कितने घटा देंगे हम, 120 घटा देंगे तो बचे कितने, 80 बचे। कितने बचे, 80। इस प्रकार से आप सुधार लीजिएगा इसको प्रिय बच्चों, यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया था। तो 200 में से 120 गए तो 80 पेड़ क्या हो गए, शेष बचे। ठीक है, अगला प्रश्न लेते हैं, अगला प्रश्न लेंगे हम लोग, याद रखिए ग्यारहवां प्रश्न को आप सुधार लेंगे। एक पोस्टर को सचिन ने दीवार पर चिपकाया, पोस्टर की लंबाई 12 मीटर, देखिए एक पोस्टर है हमने दीवार पर चिपका दिया मान लीजिए, तो उसकी लंबाई कितनी, 12 मीटर है, चौड़ाई कितनी है, 10 मीटर है। तो पोस्टर द्वारा दीवार के कितने क्षेत्र को घेरा गया है, तो यहाँ पर देखिए इसे हम आधार को लंबाई कहते हैं, आयत के रूप में कहा, इसके लिए हम आधार को क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, अगर सूत्र और लिखना हो तो हम लंबाई भी लिख सकते हैं, गुणा ऊंचाई है ये, ऊंचाई को हम क्या लिख सकते हैं, चौड़ाई भी लिख सकते हैं। मतलब कि आप अगर ये वाला सूत्र लिखना चाहें तो ये भी लिख सकते हैं और ये भी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आधार गुणा ऊंचाई, तो आधार का मान या लंबाई का मान कितना हो गया 12, और ऊंचाई या चौड़ाई का मान कितना हो गया 10, तो 12 गुणा 10 करें तो 120 आ गया और मीटर का वर्ग हो जाएगा, क्योंकि आपको क्षेत्रफल बोला है। ठीक है प्रिय बच्चों, तो 120 मीटर का वर्ग आपका पोस्टर का क्षेत्रफल आ जाएगा। अगला लेते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन क्या है, एक वर्ग का परिमाप 16 सेंटीमीटर है, यदि प्रत्येक भुजा की लंबाई 4 सेंटीमीटर बढ़ा दी जाए। देखिए पहले अपन वर्ग का परिमाप 16 सेंटीमीटर दिया, ये वर्ग का परिमाप लिखे तो वर्ग की भुजा क्या हो जाएगी, अपने को पता है वर्ग का परिमाप 4 गुणा ए होता है, बराबर इसके कितना हो जाएगा 16। तो अपन भुजा चाहिए, ए चाहिए, तो ए बराबर कितना आ जाएगा आपका 16 के बटे चार, भाग दिए तो कितना आ गया देखिए 4 सेंटीमीटर। तो वर्ग की भुजा कितनी निकल गई, 4 सेंटीमीटर निकल गई। अब क्या कह रहा है, प्रत्येक भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर बढ़ा दी जाए। अब प्रत्येक भुजा की लंबाई पहले से चार सेंटीमीटर थी, अब उसको और चार सेंटीमीटर बढ़ा दिए तो कितनी हो गई? आठ सेंटीमीटर हो गई। तो आपको वर्ग का परिमाप फिर से पूछा है तो वर्ग का परिमाप क्या होगा? चार गुणा भुजा, तो भुजा कौन सी हो जाएगी? आठ वाली, चार गुणा आठ, तो आठ गुणा चार करें तो कितना आ गया? बत्तीस सेंटीमीटर, आठ चौके बत्तीस, तो बत्तीस सेंटीमीटर क्या हो जाएगा आपका? इस प्रकार से वर्ग का परिमाप हो जाएगा। ठीक है प्रिय बच्चों, बहुत अच्छे समझ आ रहा हूं, उम्मीद करता हूं। प्लीज बच्चों चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, प्लीज सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, जिससे आप ही का फायदा, मेरा कोई फायदा तो नहीं कह सकते, लेकिन आपका ज़्यादा फायदा है कि आप लोगों को मेरे जो वीडियो डालेंगे वो तुरंत मिल जाएंगे। ठीक है, आगे देखिए प्रिय बच्चों, सब्सक्राइब अवश्य करना, लेकिन इतने अच्छे से मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ। ये प्रश्न नंबर चौदह है, ककड़ी और गाजर का प्रति किलोग्राम मूल्य दिया गया है, इसके अनुसार साढ़े तीन किलोग्राम ककड़ी और ढाई किलोग्राम गाजर का मूल्य क्या होगा? यदि ककड़ी का मूल्य सोलह किलोग्राम प्रति है और गाजर का मूल्य बत्तीस किलोग्राम प्रति है, तो देखिए आपको क्या दिया गया है, एक किलोग्राम ककड़ी का मूल्य सोलह रुपये, ठीक है, एक किलोग्राम गाजर का मूल्य बाईस रुपये। तो आपसे पूछा साढ़े तीन किलोग्राम ककड़ी का मूल्य, तो साढ़े तीन गुणा सोलह करें, तो साढ़े तीन गुणा सोलह करें तो कितना आ जाएगा? छप्पन। और इसको हल करना है तो देखो तीन दूनी छह और एक कितना हो गया, सात के बटे दो गुणा क्या लिख सकते हैं हम लोग, सोलह, तो दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, तो आठ ही सात ही छप्पन, इस प्रकार से कर सकते हैं। उसी प्रकार ढाई किलोग्राम काजल गाजर का मूल्य कितना हो जाएगा, ढाई गुणा बाईस गुणा बराबर पचपन। कैसे आया, दो दूनी चार और एक कितना हो गया, ये पाँच हो गया, ठीक है, पाँच के बटे दो गुणा कितना हो गया बाईस, तो दो एकम दो, दो एकम दो, दो एकम दो, ग्यारह पाना पचपन। इस प्रकार से आप ककड़ी का भी, गाजर और ककड़ी दोनों का मूल्य निकाल सकते हैं। ठीक है प्रिय बच्चों, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, पंद्रहवां प्रश्न है बच्चों आपके लिए, अनिल ने मकान बनाने के लिए कर्ज लिया, उसे दो साल तक हर महीने बाईस सौ रुपए देने। बताइए दो साल पूरे होने तक वह कितने रुपए लौटा चुका होगा? एक महीने के बाईस सौ रुपए देता है, अब दो साल तक, दो साल में कितने महीने हो जाएंगे? एक साल में बारह महीने, तो दो साल में कितने महीने बच्चे? चौबीस महीने। तो हम चौबीस महीनों का निकालते हैं। देखिए अनिल के द्वारा प्रत्येक माह की राशि कितनी है, जमा राशि बाईस सौ रुपए, तो दो साल तक की राशि, क्योंकि दो साल बराबर चौबीस महीने, तो बाईस सौ गुणा कितना हो जाएगा चौबीस, तो बाईस सौ गुणा चौबीस करें तो कितना आ जाएगा बावन हजार आठ सौ रुपए। अर्थात वह दो साल में कितनी राशि देगा, बावन हजार आठ सौ रुपए देगा। ठीक है प्रिय बच्चों, बहुत अच्छे समझ आ रहा हूं, उम्मीद करता हूं मैं आप लोगों को। अगला प्रश्न लेते हैं, हमारा सोलहवां प्रश्न है, यह हमारा खंड आ है, खंड बा का भी हम वीडियो बनाएंगे, जस्ट इसी के बाद अपलोड कर देंगे, आप सब्सक्राइब अवश्य करना। प्रश्न नंबर सोलह है, एक दुकानदार के पास तैंतीस सौ पैंतालीस किलोग्राम प्याज है, वह उन्हें बाईस सॉरी बीस बोरों में बराबर बराबर रखता है। प्रत्येक बोरे में रखी गई प्याज का वजन कितना होगा तथा शेष प्याज कितना बच जाएगा।
दुकानदार के पास कुल प्याज कितना है? तीन हज़ार तीन सौ पैंतालीस किलोग्राम। तो बीस बोरों में रखना है अपने को प्याज, बराबर रखना है। तो तैंतीस सौ पैंतालीस को हम बीस से भाग देते हैं। देखिए इस प्रकार से भाग दे सकते हैं, आपको इस प्रकार का नहीं आता तो ये देखिए हमने बाजू में भाग दे के रख दिया है, जिससे आपको और आसानी हो। तो देखिए बीस को मतलब तैंतीस सौ पैंतालीस सौ को बीस से भाग दिए तो कितना आया? एक सौ सड़सठ आया। शेष कितना बच जाएगा? देखिए शेष कितना बच गया? पाँच। तो इसी प्रकार आप ऐसा डायरेक्ट भी भाग दे सकते हैं तो कितना आता है? एक सौ सड़सठ के जी आता, लेकिन पाँच के जी कैसा रह जा रहा है? शेष भर मतलब बच जा रहा है। मतलब बीस बोरों में अगर भरना है आपको तैंतीस सौ पैंतालीस किलोग्राम प्याज, तो एक बोरे में कितना आएगा? एक सौ सड़सठ आएगा। और जब एक सौ सड़सठ आप बीस में भर दोगे तो पाँच के जी कैसा रह जाएगा? प्याज शेष रह जाएगा। तो इस प्रकार से आप प्रिय बच्चों इसका सॉल्यूशन या हल कर सकते हैं। अब अगले वीडियो में हम लोग इसी का खंड बा लेके आएंगे। तो प्रिय बच्चों प्लीज़ अगर आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर अवश्य कीजिएगा, लाइक भी अवश्य कीजिएगा। और कोई आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट करिए, मैं आपको वो जरूर दूंगा। Thank you for watching student.